हाउ रूफीक्स वान प्लास नोट सीई ओटीजी नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सुवागर आप सभी का तिकराज योटुब चेनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि ऐसे आप जो है अपने वान प्लास की डिवाइस में ओटीजी नोट वर्किंग प्रॉब्लम सॉल्फ कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपका जो ओटीजी हैं काम नहीं कर रहा हैं तो आप क्या सॉलूशन कर सकते हैं कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्फ होगा यही मैं आपको इस वीडियो पर बताने वाला हूँ ठीक है लेकिन दोस्तों यहापर कुई दिवाइस में जो है ओटीजी बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते हैं और कुई दिवाइस में जो है ओटीजी बिल्कुल अच्छे तरीके से सपोर्ट करते हैं ठीक है तो आपको दोस्तों पहले तो वही जानना बहुत जरूरी है कि आपके मोबाइल पर जो है ओटीजी काम करते हैं नहीं करते हैं तो उसके बाद भी दोस्तों अगर आपके मुबाइल पर काम करते हैं फिर भी काम नहीं हो रहा है ठीक है प्रॉब्लम हो रहा है ओटीजी के द्वारा तो आप इस वीडियो को देखे मैं आपको कुछ सॉलुशन बताऊंगा जिसके मतल से आप अपने प्रॉब करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों आपको यहां पर सबसे पहले तो क्या करना है आपके जो ओटीजी के बले उसको ही चेक करना है एक बार दोस्तों मोबाइल को रिश्टार्ट कीजिए मोबाइल रिश्टार्ट करने के बा आपके mobile पे support भी करते हैं और आप mobile को restart भी कर लोगे तो आपका problem solve हो जाएगा अगर इससे आपका काम बन जाता है जो ठीक है अगर आभी भी आपको problem आ रहा है तो दोस्तों आप mobile को safe mode पे reboot करें उसके लिए mobile के जो power button है उसको press and hold किजिए power of के button पे 2 सेकंड क्लिक करके रखें और OK कर दीजिए mobile safe mode पे reboot हो जाएगा जैसे mobile आपका safe mode पे reboot होगा आप दुबारा से OTG को connect करें और उसके बाद देखें दोस्तो आपका problem fix हो जाएगा तो इस तरीके से आप अपने OTG not working problem solve कर सकते हैं By any chance अभी भी आपको problem आ रहा है तो दोस्तों हो सकते हैं आपके OTG cable का pin खराब हो गया होगा या फिर आपके mobile पे जो pin है जहां पे आप OTG को connect कर रहा है उसका जो pin है वो खराब हो चुका होगा तो इसको confirm करने के लिए आप mobile को एक बड़ चार्ज करके देखे अगर चार्ज हो रहा है लेकिन आपका OTG है वही काम नहीं कर रहा है तो OTG cable को change कीज़े प्राबलम solve हो जाएगा लेकिन मान लिज़े चार्जिंग भी नहीं हो रहा है OTG cable भी काम नहीं कर रहा है तो आपके mobile के जो पीने वही देमेज है तो आपको simply किसी भी सर्वेस सेंटर पर जाना है उनसे आपको advice लेना है वो आपका problem solve definitely कर देगा तो यह था दोस्तो solution OTG not rocking problem और दोस्तो last में मैं आपको एक option और बता रहता हो इसके वज़े से भी कभी कभार problem आ जाते है तो दोस्तो यह था एक simple सा solution OTG not rocking problem के related उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा Thanks for watching